हलो अब्रिवन ये टाटा स्टील चेस्ट मास्टर्स का राउंड 13 का एक गेम है जिसमें वाइट पीस में यहाँ पे अर्जुन इरी के आसी खेल रहे हैं और ब्लैक पीस में यहाँ पे मैंगनस कालसन खेल रहे हैं तो यहाँ पे वाइट ने जो सुर्वात की नाइट एफ 3 से की और उसके जवाब में यहाँ नाइट एफ 6 फिर जी 3 और यहाँ पे बी 6 बिशप जी 2 और बिशप बी 7 वाहू दोनों बीशप आपने सामने यहाँ पे खड़े हैं ठीक है नेक्स्ट यहाँ पे कैसल किया जवाब में यहां पे C4 अभा जाने सेवनों है उसके जवाब में C4 के उस तो यहां पर कैसल कहने त्रत कर दिए है भलाकी तो यह ऑлекनां पर यहां पर कैसल पेडिशला की मलते हैं अविपयों आप जयाये कपज़ा का संथन किया दर ह्या है देख सकतemosthenium center में आप जो theory move है पहले center को cover करो piece को double up करो राजयों को save करो तो यह जो सारी चीज़ें वो हो रही है castle d5 आया है यहां पे तो center में अपने pawn को और space gain करने के लिए आगे push किया knight a6 आया है यहां पे फिर उसके वाद जो square है इसके लिए आया है knight यहां पे जो knight c3 आया white की तरफ से और उसको knight c5 पे place किया फिर यहां पे आया knight d4 ठीक है तो यहां पे e5 खेला तो आप sponsor capture कर सकते हो और बाद में capture capture में भी रूप देखते हैं क्या होता इस game में इसमें knight गया पीछे knight c2 i think कोई भी यहां पे open नहीं करना चाहता वह कोई भी file को white तो खास कर नहीं करना चाहता तो यहां पर a5 आया यहां पर b3 आया और उसके बाद यहां पर t6 आया तो यहां पर white के pawn structure है पूरे white में है और आपका bishop भी white का जो है भी open है और यह pin है कुछ कर नहीं सकते अभी तो bishop जो यह black वाला है यह इसके फाइल तो उपर है लेकिन यहां पर इसको cover करने के लिए आसानी है तो उसके बाद e4 आया तो आपने white में सारे जो place कर दियें तो में भी आप इस bishop को side exchange करना चाहें लेकिन यहां पर bishop c8 खेला क्यूंकि इस diagonal में कोई भी यहां पर option नहीं है तो जो यह वाला है आप इसमें cover कर रहे हो future में देखते हैं क्योंकि जो यह वाला bishop है क्योंकि यह cover कर लेता इससे पहले आपने इस diagonal को cover कर लिया तो यह भी एक अच्छी move है यहां पर game आप देख रहे हो कि वह जो है पॉन इस्टक्चर अच्छा कर रहे हैं अपने पीस को इधर उधर डैपलब कर रहे हैं अच्छे मूब की तया तलास में यहां पर तो यहां पर F3 खेला तो यहां पर यहां पर यहां पर F1 और उसके बाद यहां पर T 5 क्यूर कर समस्ट यहां पर इसके बीड़ीस कंब पर उसके बाद कुईन आईगी और में भी कुछ भी हो सकता है तो यहां पर खेला गया बीफूर तो उन्हें बोला कि आप वहां से अटैक कर रहे हो तो मैं यहां से करता हूं क्वीन साइट से आप देखतों कौन किसका अटैक जाता कामयाव होते हैं यहां पर नाइट बीस से बनाया और उसके बाद बोला कि यार मेरे नाइट पर अटैक कर दिया तुमने कोई बाद नहीं मैं इस पॉंड से तो नहीं करूंगा अभी कैप्चर अभी मैं नाइट को थोड़ा सा अच्छे पोजिस्टर में ले जाओंगा तो यहां पर आया जी फूर तो यह पॉन ब्र कर दो एक खूए नहीं है अभी तक 19 हो गया अभी तक आइच फाइब लागया ठीक है तो नहीं ब्लाए यहार अब तो फ्री दे रहा हो अब तो कर लो कैप्चर तो उसके बाद यहां पे अभी मिनी किया कैप्चर बोला कि अश्टिर नहीं करेंगे हम कैप्चर भई हम तो करेंगे सब कुछ फिर उसके बाद आया रुक एप सेवन बोले कि ठीक है मत करो मैं वेट कर लूँगा थोड़ी देर तो मैं पहले अपना रुक है उसको भान निकालता हूं थोड़ा और उसके बाद किंग एप्टु आया तो किंग को लगा कि बहुत खत्र है वह क्योंकि यह तो बिशब एफ एट आया उसके बाद रुक आया आपका जीवन पर तो उन्हेंने बोला कि यार उमीद तो लग रही है यह तूटने की थोड़ा तो यहां पर जो राजा है सामने उसके सामने रुक को खड़ा कर देते हैं सायद कुछ अटैक मिल जाए तो उसके बाद यहा यहां पर आया बिशब एफ वन तो उन्हेंन बोला कि ठीक है मैं सीधर राजा के सामने ही रख लोता हूं इसको पहले हैं और कैप्चर कर लो कोई बात नहीं उसके बाद यहां पर नाइट एप 6 तो जो है इस पॉन पर आप जो कैप्चर करने की वह कर रहे हो या फिर यहां कैसे आइडियाज हो सकते हैं यहां पर किंग आया इवन पर आप देख रहो यहां पर सबके सब लाइन से खड़े हो रहे हैं ठीक है तो अच्छा है यह मतलब बिल्कुल वाइड बिल्कुल सब कुछ से खड़ा कर दिया फिर से और नाइट की कमी है बस यहां पर बाकि सब सब्सक्राइब आए इस वाले पर प्रेशर बनाते हैं कैसे प्रेशर बनाया जाए यहां पर सारे अटैकर लगा दिये इस पॉइंट पर की यह जो डिफेंस इसको यहां पर तोड़ा जाकता है कम्जो लगर थोड़ा उसके बाद यहां पर रुक आया बीटू पे पॉसिब knight D8 और मेभी knight को reroute करना चाहते है यहां पर देखते हैं यहां पर क्या होता है knight के साथ उसके बास यहां पर queenी दी 3 by तो queen day 3 oke Queen d3 आया तो देखते हैं हब क्या हुआ queen d3 का idea तो i think अभी मुझे idea Clear नहीं है मेभी अब देखते हैं क्या हुता है knight F7 आया ठीक है तो knight को तो सारे अटेकर वहीं लगा रहे हैं चलो अच्छी बात है किंग डीवन है किंग भाग रहा है भागो यार जल्दी से इस तरफ अटेक हो रहा है सारे आक्रमन कारी इधर सारे तो बिश्यप आगया आपका सब्सक्राइब करें तो इसमें पर अटेकर कर दिया है तो फुल जो है यहां पर बंदों बिस्त कर दिया है ब्लैक में तो सारे मूब जो है किंग अगाने पर लग गाए नहीं पर वाइट के पास बाकिट्वेंश की तरफ उन्हें वन्होंने कुछ साइड आ चुका है और आपने मुझे एक पॉन भी दे रहा गुसने के लिए तो ब्लैक ने बोला चलो यहीं से करते हैं शुरू पहले आक्रमर्ण शुरू यहीं से किया जाए एक टेक्स भी फॉर फिर हो यहां पे एक टेक्स भी फॉर तो जो यहाली फाइल है अब यहां से क चुक्वीन भी आ सकती है यह उपन हो गया अब यहां पर किंग भी पहुँच चुका है तो दोनों साइट से आप अटैक कर रहे हो और इसके बाद यहां पर एच टेक्स जीफ हो रहा तो इधर से भी आपने फोर द यह बंब जो भी है गिरा दो उसके बाद यहां पर एच यहां से defense करता है इसको उसके बाद यहां पर रुक बीवन आया तो सबसे पहले तो भाई जो याला रुक है जो घर पर गोश चुका है उसको निकाला जाए किसी तरह किसे तो सबसे पहले तो यहां पर चेक दिया दोनों साइट से रुक आगे वहाई यहां से गेम तो अलगी जाइब का वहाई दोनों साइट से रुक आगे आपने चेक दे राजा को उसके बाद रुक से defense किया ठीक है रुक जीटू रुक ने capture किया जीटू और उसके बिश्यप ने capture किया जीटू तो आपने एक रुक छो था डिफेंडर था बहले आपने अपना attacker दे दिया लेकिन आपने एक तरह के से जो defender दो रुक थे उन पर attack तो कर दिया है अब देखते हैं दूसरा रुक है उसको भी कैसे गिराते हैं तो उसको भी गिरा दिया है दो रुक डाउन कर दे हैं यहां पर ब्लैक ने रुक टेक्स बीवन किंग ने capture किया बीवन में फिर knight ने capture किया यहां जी फूर अब यहां पर जो पॉइंट है knight को sacrifice क्यों किया गया मतलब एक pawn के लिए अब देखते हैं knight टेक्स जी फूर capture ग़ लिया तो अभी भी आपके पास जो है दो bishop है और यहां पर जो है दो bishop दो knight है और यहां पर घुब है यहां पर एक पीस तो down है फी पर देखते हैं यहां पर क्या गड़तेेंक ब्लैक ब्लैक कर आईडा ह। All is उसके बाद यहां पर bishop F3 पर एक पीस तो है यहां पर white के पास लेट सी अब देखते हैं यहां पर इसका फाइदा कैसे होता है क्योंकि जो black पॉन है यहां पर सारे के सारे के लाइन से लगी हुए और मेभी इस pawn को को époکо एक पार्सर है जो उसको पुष करकेके एक्टन ऐन वह नोदो पार्सर नहीं को ऐसे था दो जाल सकतेल हैं इधे बिशनी एक दूब कर व This अपस्ट है चांसट्री आया और शाओ चिलिश दूब किर थे यह प्रके के यहां पर G4 हुआ, उन्होंने बोले कि अब तो सीधा यार, pawn push करके queen मनाना है, और कुछ करना नहीं है, तो knight आया e2 पर, उसको बिश्यप जो है, इस knight को pin किया, बोले कि ठीक है, मैं इस pawn को push करके, इस knight को भी win कर लेता हूँ, तो उसके बाद यहां पर queen आई, d1 पर, तो bishop गया, g2 पर, तो एक मौका मिल गया, इस pawn को push करने का, तो उसके बाद यहां पर, bishop आया, आपका g6 पर, I think, इस pawn को भी बचाना था, क्योंकि इस pawn पर भी attack है, और आप push भी कर सकते हो, काफी ideas है यहां पर black के पास, तो पहले defense किया यहां पर, उसके बाद knight आया, g5 पर, दो attacker आगए, ओके, आपके pawn पर दो attacker, तो आप क्या करोगे अभी, तो आप करोगे, एक defencer और add करोगे, which is, knight b to c3, ठीक है, उसके बाद आपका bishop आया, f3 पर, तो bishop का भी roll तो है, यहां पर pressure बनाने का, let's see, आप this pawn को push कर सकते हो, कि नही knight को pin तो कर दिया है, pinning का game तो भाई, obviously इसमें बहुत खासियत है, इस chest में, तो उसके बाद queen आया, f1 पर, तो पहले pinning जो था यहां पर, इस knight पर, उस queen को हटा के पहले, nullify किया, उसके बाद यहां पर, जो है, king g7 आया, तो इस bishop attack है, तो आप कहां जाओगे, bishop गया, f5 पर, तो pawn तो defended है भी, और उसके बाद, आप queen पर भी attack कर रहे हो, तो queen गई, h8 पर, alright, तो आप इस पे घुसने के त्यारी कर रहे हो, में भी आप घुस सकते हो, आराम से pawn को push कर सकते हो, ideas हो सकते हैं यहां पर, but यहां पर पहले knight ने capture किया pawn, तो यह भी अच्छा idea है, actual मैं आपने पीस के बद ले pawn दिया, आपने भी pawn ले लिया, आपने पीस दे दिया, knight takes f4 हुआ, उसके बाद e takes f4 हुआ, तो यहां पर bishop takes f4 हुआ, bishop capture कर लिया, उसके बाद यहां पर bishop f6 पर है, फिर queen आई, आपकी c7 पर, तो possible है, आपकी knight पर attack है, दो attacker है, आपका एक defensor है, तो knight को आप चाहोगे, तो knight को पहले हटा दिया, आपने वहां से, knight f7, तो यहां पर knight b5 आया, तो spawn पर भी attack है, तो आप spawn को बचाना चाहोगे, या फिर एक और attack करना चाहोगे, तो यहां पर सबसे पहले queen a hat आया, तो आप इसको capture कर सकते हो, possibly, तो maybe आप इसको बढ़ा के spawn पर भी attack कर सक करते हो, let's see, क्या होता है, game में, यहां पर खेला गया e5, तो आपने, सोचा है कि चलो, इस file को open करके, या फिर इस bishop पर पहले attack करते हो, आप capture करो, कि मैं सहीच चेक दूँगा, या कुछ ideas है, यहां पर देखते हैं, उसके बाद यहां पर capture किया, d takes e5, आपने bishop को बच आया, d2 पर ले जाके, bishop d2, knight आया, d6 पर तो आपने बुला, exchange over, या फिर आप मेरे pawn को ले लो, कोई बात नहीं, मैं सिदा attack करने जाऊँगा, तो ठीक है, यहां पर आया, bishop h6, check, फिर उसके बाद king को बचाया, capture किया knight को, knight takes d6, check, और उसके बाद pawn से capture किया, c takes d6, तो उसके बाद आपने बोला कि चलो, exchange कर लेते हैं, जो है, bishop g5 आया, फिर यहां पर queen h8 पर, और उसके बाद, यहां पर bishop को, सोचा capture नहीं करेंगे, हम pawn लेंगे पहले, तो bishop e3 आया, फिर यहां पर e4 आया, pawn को push किया, और bishop ने capture किया, b6 पर queen h2 पर, possible idea आपका, राजा तो ब्लॉक कर दिया ह मेभी आप push करोगे pawn को, और मेभी आप काफी ideas हैं, देखते हैं क्या होता है, bishop g1 आया पहले, सोचा कि चलो पहले इस queen को भागाने की कुछिस करते हैं, बट उसके बाद यहां पर queen e2 पर आया, और यहां पर b5 खेला, तो यहां पर जो है, एक best move चली, bishop d3 चेक दिया, और यहां पर white ने resign कर दिया, तो possible idea हो सकते थे, यहां पर resign करने के, क्योंकि उसके बाद आप king को move करते, e2 पर, sorry, a2 पर, तो उसके बाद यहां पर आता bishop d1, और आप check देते, यहां पर यहां से check देते, चेक मेट करने के लिए, तो आप करते, bishop e6, चेक, और यहां, bishop e6, चेक, और उसके बाद king आता, e7 पर, उसके बाद आप, क्या करते, e7 पर आते, तो उसके बाद, आप suppose, यहां तो जा नहीं सकते, suppose आपने pawn push किया, तो सिधा, यहां पर check होता, और game over हो जाता, तो, आपको capture करना पर दा न, फिर उसके बाद, तो, यह तो game फिर, आप जीत ही नहीं पाओगे, फिर, यहां पर check आता, जा जाते, में भी pawn push करते, यहां भी bishop को ले ले लेते, यहां पर pawn push होने नहीं देते, बस, यहां पर black जीत गया, I think आपको यह game बसनाया होगा, thank you